नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं एक बार फिर उपस्थित हूँ एक नई वीडियो के साथ। मित्रों, आज की मेरी वीडियो उन सभी के लिए है जो यूट्यूब पर पढ़ाई की वीडियो बनाना चाहते हैं, चाहे वो टीचर्स हों या फिर यूट्यूबर बनने की चाहत रखने वाले। ये वीडियो सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आज मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसीजर बताने वाला हूँ कि आप यूट्यूब के लिए वीडियो कैसे बना सकते हैं। हालांकि इस टॉपिक पर मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूं, किंतु उसमें जो मैंने सॉफ्टवेयर यानी इस्तेमाल होने वाली ऐप्स के बारे में बताया था वो या तो पेड वर्जन में अवेलेबल हैं और वो अपने वाटरमार्क्स भी देती हैं, या फिर उन पर वर्क करना कुछ साथियों से पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, उनको थोड़ा हार्ड लग रहा है। तो आज जो तरीका मैं आपसे बताने जा रहा हूँ, जिन ऐप्स के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, वो यूज़ करने में बहुत आसान भी है और फ्री में विदाउट watermark भी आप उनको यूज़ कर सकते हैं। इन ऐप्स से आप लिखने वाली वीडियोस भी आसानी से बना सकते हैं। तो मित्रों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे निवेदन करता हूं, यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें तथा बराबर में दिए गए बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी वीडियोस अपलोड होते ही तुरंत आपको सूचना मिल जाया करे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो मित्रों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो ऐप्स मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ वो नॉन चाइनीज़ ऐप हैं। आपको मैं ऐसी ऐप्स बता रहा हूँ जो इंडिया में भी बनी हुई हैं, कुछ वीडियो, कुछ ऐप्स उनमें इंडिया की हैं, कुछ फॉरेन है ना, कुछ विदेशी हैं, लेकिन वो चाइनीज़ नहीं है। तो चलिए इनके बारे में बात करते हैं। और ये जो मैं आपको आज ऐप्स बता रहा हूँ, ये और ऐप्स से जो मैंने पहले बताई थी उनसे ज़्यादा बेटर हैं और आसान भी हैं, जिससे आप प्रोसेस बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो मैं आपको ऐप्स बता रहा हूँ, आप नाम ध्यान से सुन लीजिएगा, क्योंकि अब प्ले स्टोर से जब उसको डाउनलोड करेंगे, इंस्टॉल करेंगे, तो उसका आइकन भी आप बहुत देखकर कीजिएगा, है ना, डाउनलोड। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले हमारी जो ऐप है वो है document scanner, है ना। डॉक स्कैनर जो है वो इंडिया का ऐप है। उसके बाद है ए जेड screen recorder, ठीक है, इसके बारे में बात करेंगे। और थर्ड है हमारे पास वीडियो मेकर। ये तीन हम एप्लीकेशन आज यूज़ करने वाले हैं, इंस्टॉल करेंगे अपनी वीडियोस को बनाने के लिए। ये तीनों गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल हैं, जिनको आप फ्री में विदाउट watermark भी यूज़ कर सकते हैं। तो आइए आपको गूगल प्ले स्टोर पर लिए चलता हूँ। साथ ही इन ऐप्स का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, ताकि आप आसानी से ये ऐप्स डाउनलोड कर लें। इन नामों की कई अन्य ऐप्स भी प्ले स्टोर पर अवेलेबल हैं, लेकिन आपको उनमें से सिर्फ यही डाउनलोड करनी है जो मैं आपको बता रहा हूँ। इनके आइकन आप बहुत अच्छी तरह के तरीके से देख लीजिएगा। तो चलिए प्ले स्टोर ओपन करते हैं।
तो चलिए मित्रों, सबसे पहले हम प्ले स्टोर ओपन कर लेते हैं। ये हमारा प्ले स्टोर ओपन हो चुका है और ध्यान रख लीजिएगा, यहाँ पर आपको जो मैं ऐप्स बता रहा हूँ वही ऐप्स उसी आइकन वाली आपको डाउनलोड करनी है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर सर्च बार में हम जाते हैं और यहाँ पर हम लिखते हैं डॉक स्कैनर। ठीक है, यहाँ पर मैंने पहले से सर्च कर रखा था तो मेरे सर्च बार में लिखा हुआ था, तो डॉक स्कैनर आप लिखेंगे और यहाँ पर आप कई सारी एप्लीकेशन देख पा रहे होंगे, स्कैनर के नाम से आ जाएंगी, डॉक स्कैनर, डॉक स्कैनर है ना, काफ़ी सारी डॉक स्कैनर हैं। तो यहाँ पर भी डॉक स्कैनर है, एक डॉक स्कैनर ये है, है ना, और उसके ऊपर एक डॉक स्कैनर है। तो आपको जो डाउनलोड करना है वो ये वाला डॉक स्कैनर करना है जिस पे मेड इन इंडिया लिखा हुआ है, document scanner के नाम से है, है ना, डॉक स्कैनर बोलते हैं इसको, और document scanner के नाम से ये मेड इन इंडिया है। इसको हमें इंस्टॉल कर लेना है। इसको ओपन करेंगे और आप जैसे यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आ रहा है क्योंकि मैंने इंस्टॉल कर रखी है। ठीक है, आप यहाँ, आपके यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, इसको इंस्टॉल आप कर लेंगे। ठीक है, तो आपको यही वाली एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल करनी है। ठीक है, चलिए अब आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके बाद हमें जो दूसरी ऐप डाउनलोड करनी है उसके बारे में बात करते हैं। इसको मैं बैक कर रहा हूँ और पीछे फिर से सर्च बार पर जा रहा हूँ। ठीक है, सर्च बार पे फिर से हम चले जाते हैं और यहाँ पर हम लिखते हैं दूसरी ऐप जो हमने बताई थी आपको, A Z screen recorder, A Z screen recorder. देखिए यहाँ पर ये लिखा हुआ आ गया क्योंकि मैंने यहाँ पर पहले से राइट कर रखा था, सर्च किया था, तो ये आ गया है। अब आप इसका आइकन अच्छी तरह देख लीजिएगा, ए जेड स्क्रीन रिकॉर्डर। ठीक है, ये आपको यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है फ्रेंड्स। और यहाँ पर मेरा ओपन का ऑप्शन आ रहा है, आपके में इंस्टॉल का आएगा तो आप इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। ठीक है, तो ये भी आपका इंस्टॉल हो जाएगा। ठीक है, दो एप्लीकेशन अब तक आपको मैंने बता दिया है, आप इसको डाउनलोड कर लेना। ठीक है, चलिए इसके बाद हम फिर से बैक चलते हैं और यहाँ पर सर्च बार में राइट करते हैं हमारी जो थर्ड एप्लीकेशन है वीडियो मेकर। ठीक है, वीडियो मेकर यहाँ पर मैंने पहले से सर्च कर रखा था। देखो वीडियो मेकर के नाम से फ्रेंड यहाँ पर काफ़ी सारे आपको आइकन दिख रहे होंगे, वीडियो मेकर, वीडियो मेकर, है ना। इसी तरह से और भी नीचे आ जाएंगे आपके पास। तो यहाँ पर आपको जो डाउनलोड करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। वीडियो मेकर लिखने के बाद आप एक काम करेंगे, यहाँ पर सर्च बार में लिखेंगे video maker, video maker video guru लिखेंगे आप। ठीक है, क्या लिखेंगे? वीडियो मेकर वीडियो गुरु, है ना। वीडियो मेकर वीडियो गुरु से आपका जो रिक्वायर्ड वाली जो हमको चाहिए वही वाली एप्लीकेशन ओपन होगी। तो देखिए आप सबसे पहले नंबर पर देख पा रहे हैं video editor for YouTube, video dot guru. ठीक है, ये हमारी जो है रिक्वायरमेंट है, इसको हमें क्या करना है, डाउनलोड कर लेना है। चलिए इसको मैं ओपन करके दिखा देता हूँ आपको। इसका आइकन आप बहुत अच्छे से देख लीजिएगा, video editor for YouTube video dot Guru के नाम से ये हमारा वीडियो मेकर है। जब आप इसको डाउनलोड कर लेंगे तो यो जो इसका नेम है वो वीडियो मेकर के नाम से आपके जो है स्क्रीन पर शो करेगा। ठीक है, तो चलिए हमारी तीनों एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल हो चुकी हैं। अब हमने तो इंस्टॉल पहले ही कर लिया था, तो आपके लिए मैंने यहाँ पर बता दिया कि यहाँ पर ओपन की जगह इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा और आप उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स हमारा हाफ वर्क तो हो चुका है। हमने ये तीनों जो एप्लीकेशंस थी ये आपको बता दी हैं, आप इनको इंस्टॉल कर लेंगे। आफ्टर इंस्टॉलेशन आपको क्या करना है, चलिए मैं आगे का प्रोसेस आपको बताता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं अपनी फ़र्स्ट एप्लीकेशन की कि हमें उस पर कैसे वर्क करना है। तो ओपन कर लेते हैं। तो जो हमारी सबसे पहली एप्लीकेशन है डॉक स्कैनर, इसको आप ओपन करेंगे तो ये डॉक स्कैनर आपका ओपन हो रहा है। और यहाँ पर मैंने पहले से कुछ वर्क कर रखा है तो ये मेरी यहाँ पर कुछ फाइलें शो हो रही हैं, लेकिन आपको यहाँ पर एक सिंपल इंटरफेस मिलेगा, आपको कुछ नहीं मिलेगा, है ना। तो यहाँ पर सिर्फ आपको करना क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये दो आपको आइकन दिखाई दे रहे हैं, एक आपका कैमरे का है और एक गैलरी का है, है ना। इन दोनों की हेल्प से हमें यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर जो है हमें अपना स्कैनर का यूज़ करना है, डॉक्यूमेंट स्कैन करने हैं। ये हमारे दोनों जो ऑप्शन है ये आएंगे हमारा डॉक्यूमेंट को स्कैन करने के लिए। पहला कैमरे का है, है ना, और दूसरा गैलरी का है। तो दोनों तरीके से आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह से हम इसको यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हमें वो मटेरियल चाहिए जो हम क्या करने वाले हैं, स्कैन करने वाले हैं। तो स्कैन करने के लिए फ्रेंड्स आपके पास कोई भी मैटर होना चाहिए। मान लीजिए आपके पास कोई भी बुक है या कोई भी जो चीज़ आप करना चाहते हैं डॉक्यूमेंट्स, वो डॉक्यूमेंट्स आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो चलिए मैं आपको लिए चलता हूँ और आपको करके दिखा देता हूँ कि किस तरह से हम इसका यूज़ करते हैं और किस तरह से हम इसे स्कैनिंग करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसको जो कैमरे वाला ऑप्शन है इसको क्लिक करता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैं इसको क्लिक कर रहा हूँ और जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये एक कैमरा खुल जाएगा। और इससे पहले यहाँ पर आपको कुछ परमिशन अगर ये ग्रा-, ग्रांट करने के लिए कहेगा, अलाउ करने के लिए कहेगा, तो आप उसको अलाउ कर दीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने कैमरे का ऑप्शन चूज़ किया और यहाँ पर जो कैमरे के ऑप्शन को क्लिक करने के बाद देख लीजिए ये इस तरह से ये स्कैन हो जाएगा। और आप चाहते हैं तो फ्लैश लाइट का भी ऑप्शन ऊपर है, उसको भी आप ऑन कर सकते हैं। और अपनी सुविधा अनुसार इसको आप देख लीजिए इस तरह से ऊपर नीचे करके एडजस्ट करके जितना आपको डॉक्यूमेंट लेना होगा उतना आप क्या कर सकते हैं, क्रॉप कर सकते हैं, उतना ही डाउनलोड आप कर सकते हैं उसको, है ना, उतना ही scan कर सकते हैं। और यहाँ पर आप एक चीज़ देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर देख लीजिए ये कलर का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर आप इसको ओके कर दीजिएगा। तो यहाँ पे ओके करने से आपका डॉक्यूमेंट यहाँ पर scan हो जाएगा और बिल्कुल एज it is जैसे बिल्कुल नीट एंड क्लीन होता है वो देखिए, देख लीजिए कितना अच्छा हमारा मैटर आ गया है, है ना। तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर हमारा ये मैटर क्या हो गया है, scan हो गया है। ये पेपर जो हमने scan किया था बिल्कुल नीट एंड क्लीन आ चुका है। अब यहाँ पर क्या है, सबसे नीचे आप देखिएगा, यहाँ पर नीचे की साइड में आपका ऑप्शन आ होगा, राइट का ऑप्शन आ रहा होगा, तो आप इस राइट करके इसको सेव कर सकते हैं। ऊपर यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, कलर वन है, है ना, इसमें आप अलग-अलग तरह से देख सकते हैं, sharp one, O C V black, तो आपको अलग-अलग फॉर्मेट आपको यहाँ पर दिखा देगा। तो आप इसका जिस तरह का यूज़ करना चाहें वो यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर सिर्फ कलर सी का यूज़ करता हूँ और उसके बाद ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद ये हमारा राइट का निशान, इसको हमने ओके कर दिया और हमारे डॉक्यूमेंट्स सेव हो जाता है। तो फ्रेंड्स एक बात ध्यान रख लीजिएगा कि अगर आपको एक से ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स करने हैं सेव, तो वहीं पर आप एक के बाद एक scan करते चले जाइएगा और सबको एक साथ बाद में सेव कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हमने ओके कर दिया और ये हमारा मैटर देख लीजिए सेव हो रहा है, ओके कर दिया हमने, तो ये हमारा मैटर हो गया सेव। इसमें दो चीज़ें हैं फ्रेंड्स कि आप इस मैटर को इमेज के रूप में रखना चाहते हैं या pdf के रूप में रखना चाहते हैं। तो पहले मैं इसको थोड़ा बैक कर देता हूं और आपको दिखा देता हूं कि ये आपका देख लीजिए ऊपर का मैटर आ गया हमारा जो हमने अभी किया था। मैं ओपन करके दिखा देता हूं आपको। ये एक पेज हमने अभी scan किया था और ये पेज हमारे पास ये रहा। तो इसमें आपको करना क्या है, तो देख लीजिए अगर आप इसको pdf के रूप में करना चाहते हैं तो नीचे आपका एक ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर देख लीजिए pdf का ऑप्शन आ रहा होगा यहाँ पर नीचे, ठीक है। तो इसको हम यूज़ करने वाले हैं, किस तरह से करेंगे, तो ओपन pdf पे जब हम करेंगे तो यहाँ पर इस तरह से ये एक इंटरफेस खुल जाएगा और यहाँ पर एक कंप्रेस का आपको दिखाया गया है, है ना। यहाँ पर कंप्रेस का आपको एक बटन दिखाई देगा। उसको कंप्रेस कर, करने का मतलब ये है कि इसको थोड़ा और स्मॉल साइज़ का कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं, नीचे आप देख पा रहे होंगे साइज है, शेयर है, ओपन विद सेव, तो इसको सेव भी कर सकते हैं pdf के रूप में। pdf के रूप में सेव करेंगे तो यहाँ पर आप दो ऑप्शन आएंगे, save as image, save as pdf। तो किसी भी आप फॉर्मेट में जैसे आपका डिज़ायर हो उसके अकॉर्डिंग आप क्या करते सकते हैं, सेव कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको अभी रहने देता हूँ। यहाँ नेमिंग भी कर सकते हैं आप, है ना, तो आप नेमिंग के अनुसार आप कर लीजिएगा, कुछ भी नेम दे सकते हैं इसको। तो ये तो हो गया pdf का और, और इमेज का किस तरह से आप करना चाह रहे हैं। तो ये आपका कहाँ पर सेव होगा, जहाँ पर आप चाहेंगे। जैसे मान लीजिए pdf में मुझे सेव करना है और मैं इसको डॉक वन के नाम से, मान डॉक टू के नाम से सेव कर देता हूँ, ये सेव हो जाएगा।
ठीक है, तो ये हमारा सक्सेसफुली सेव्ड आ गया लिखा हुआ। तो ये जहाँ आपकी गैलरी या फोल्डर्स जहाँ पर होगा, है ना, इसकी ए जेड इसका document scanner का, है ना, फोल्डर बन गया होगा आपकी गैलरी में, है ना, जहाँ पे स्टोरेज होगी आपकी, वहाँ पर ये आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो वहाँ से जब भी हमें यूज़ करना होगा इसका वीडियो बनाने के लिए, हम इसको वहाँ से उठा लेंगे। ठीक है, तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। इसी के नीचे यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं, इसमें कोई चीज़ आप यूज़ करना चाहें, काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, इनको यूज़ आप कर करके देखिएगा, आपको ये सब कुछ समझ में आ जाएगा। इसी के साथ जब मैंने इसको बैक कर दिया तो यहाँ पर तीन डॉट आपको दिखाई दे रहे हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर डायरेक्ट यहाँ से भी हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से इसको गैलरी में सेव कर सकते हैं। देखिए गैलरी सेव करने का ऑप्शन आ गया, रीनेम का ऑप्शन आ गया, ठीक है, कंप्रेस करने का ऑप्शन आ गया, काफ़ी सारे यहाँ पे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। मैं ऊपर करके दिखा देता हूँ आपको। ठीक है, ये सारे ऑप्शन मिल जाएंगे यहाँ पर आपको। तो आप इस जो डॉक्यूमेंट हमने scan किया इसको काफ़ी सारे एडिट आप कर सकते हैं, इसके अंदर आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है। ठीक है, इसी के साथ मैं आपको बता देता हूँ, मान लीजिए कि हमें स्कैनिंग नहीं करनी है, अब हमें हमारी गैलरी में कोई डॉक्यूमेंट पड़ा हुआ है उसको हमें scan करना है, है ना, कैमरे से scan ना करके गैलरी से कोई फ़ोटो उठाना है या कोई टेक्स्ट उठाना है, तो आप गैलरी में जाएंगे और गैलरी में यहाँ पर देखिए कितनी सारी आपके पास डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल होंगे, तो वहाँ से आप कोई सा भी एक जो है डॉक्यूमेंट उठा लेंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ से हम उठा लेते हैं, कुछ भी उठा लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पर कितनी सारी हमारे पास अवेलेबिलिटी है, ये आपके पास एक है, तो इसको डन कर दिया हमने एक डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करके। तो आपको देख लीजिए, जैसे मान लीजिए ये हमारा एक पेज था, तो ये पेज हमारा क्या हो गया है, यहाँ पर सेलेक्ट हो गया है और इसके चारों तरफ बाउंड्री आ गई है। तो इसको आप सीधा जो ये एरो का निशान था इस पर क्लिक करेंगे और ये आपका देख लीजिए क्या हो गया है, ये आपका scan होके आपके डॉक्यूमेंट में आ चुका है। और सेव करने के लिए इसके राइट को क्लिक कर देंगे तो ये राइट पर क्लिक करने से सेव हो जाता है। ठीक है, तो ये आपका इस तरह से सेव हो गया। और इसको आप जूम करते दो फिंगर से आप इसको बड़ा छोटा करके देख सकते हैं कि किस तरह का आपका डॉक्यूमेंट आया है। देख लीजिए क्लियर आया है ना। तो आपको दोनों तरीके मैंने बता दिए हैं कि आप कैमरे से, जो डॉक स्कैनर का कैमरा है उससे भी और गैलरी से भी, दोनों तरह से आप जो है अपना डॉक्यूमेंट को क्या कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, scan कर सकते हैं। तो ये तो हमारा हो गया डॉक स्कैनर। ठीक है, डॉक स्कैनर के बाद हमारी जो दूसरी एप्लीकेशन है हम उसके बारे में बात करते हैं और इसको बैक कर देते हैं। ठीक है, चलिए अब सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ ए जेड स्कैनर के बारे में। ठीक है, तो हमने स्कैनिंग तो सीख ली है। ठीक है, और स्कैनिंग में ये अगर आपको तब भी कोई प्रॉब्लम है तो फ्रेंड्स आप हमें इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सॉरी कमेंट बॉक्स में आप हमें मैसेज कीजिएगा और हम आपको उसका सॉल्यूशन प्रोवाइड करा देंगे। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप आपको बता देंगे कि आपको कैसे करना है, है ना। वैसे तो आप वीडियो के माध्यम से समझ ही पाएंगे। तो चलिए मैं एक अपनी दूसरी एप्लीकेशन खोल रहा हूँ और ए जेड screen recorder को यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर हमने पहले से कुछ इसके कुछ डॉक्यूमेंट्स बना रखे थे तो वो यहाँ पर लिखे हुए आ रहे हैं, लेकिन आपको यहाँ पर सीधा सीधा इंटरफेस मिलेगा, यहाँ पर कुछ नहीं आएगा आपका इंटरफेस में, केवल एक आपका यहाँ पर स्क्रीन दिखाई देगी और यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन इस तरह करके दिखाई देंगे। यहाँ पर वीडियो का है ना, और यहाँ पर आपको दिखाई देगा फ़ोटोज़ का और यहाँ पर सेटिंग का। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको जो ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद सेटिंग में जाना है। तो सबसे पहले आप देख लीजिएगा यहाँ पर सबसे पहले हमारे लिखा हुआ है रेजोल्यूशन। तो इस रेजोल्यूशन को आप अपने डिज़ायर के अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कई सारे रेजोल्यूशन देखने को मिल जाते हैं। तो आपको फुल एच डी चाहिए, है ना, एच डी चाहिए या हाई क्वालिटी चाहिए, है ना, या जो भी आपको ग्राफिक चाहिए हो, होता है तो वो यहाँ से आप क्या करेंगे उसको सेलेक्ट कर लेंगे। मैंने यहाँ पर six forty by three sixty select कर रखा है, है ना। तो ये मीडियम होता है, आप अगर चाहें तो यही सेलेक्ट कर लें, वरना आप एच डी में कर सकते हैं twelve eighty by seven twenty या nine twenty by one thousand eighty, ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं एच डी के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप रेजोल्यूशन की बात हो गई, इसको आप सेलेक्ट कर देंगे, बिट रेट को ऐसे ही छोड़ देंगे, फ्रेम रेट को कुछ नहीं कहेंगे और आप आ जाएंगे ओरिएंटेशन पे। ओरिएंटेशन में आप यहाँ पर आपको पहले ऑटो दे रखा होगा, यहाँ पर आप लैंडस्केप कर देंगे, ठीक है। लैंडस्केप क्यों करेंगे मैं आपको अभी जब हम इसका वर्क करेंगे तब बताऊंगा। तो लैंडस्केप इसको यहाँ सेलेक्ट कर दीजिएगा आप। उसके बाद यहाँ पर रिकॉर्ड ऑडियो सेलेक्ट रहेगी आपकी, आउटपुट सब, बाकी कोई चीज़ आपको चेंज नहीं करनी है। सबसे नीचे चलेंगे और नीचे जाने पर हमारे हमें एक ऑप्शन दिखाई देगा ब्रश का। तो ये ब्रश को आप ओके कर देंगे। यहाँ पर ओके हुआ हुआ है क्योंकि मैंने यहाँ पर ओके कर रखा है, पहले से ही इनेबल कर रखा है। तो ये आपका क्या काम करेगा ब्रश, ये ब्रश जो है आपका यहाँ पर जैसे मैं इस वीडियो में लिख पा रहा हूँ, आप देख रहे हैं मैं कुछ भी राइट लगा रहा हूँ या कुछ यहाँ पर लिखता हूँ, है ना, टूल्स लिखता हूँ, मान लीजिए मैं लिखने का काम करना चाहता हूँ तो टूल्स लिख दिया मैंने यहाँ पर। तो यहाँ पर अपनी स्क्रीन पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये ब्रश इसका काम करेगा। तो ये आपका हो जाता है, ठीक है, ए जेड screen recorder. अब इसको हमें यूज़ कैसे करना है चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले मैं अपनी बैक स्क्रीन पर आ जाता हूँ और सबसे पहले फिर उसके बाद मैं फिर से जाता हूँ ए जेड screen recorder पर। ए जेड screen recorder पर आने के बाद आपके पास एक ऐसा टूल मिल जाएगा, यहाँ पर देख लीजिए, देखो आपको यहाँ पर एक टूल मिल रहा है। यहाँ पर क्योंकि मैं भी इसी से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो इस समय आपको यहाँ पर तीन पॉइंट दिखाई दे रहे हैं साइड में, आपको दिख रहे हैं ना, एक तो पॉज का, एक नीचे बटन का और एक नीचे टूल्स का बटन है, और साइड में यहाँ पर आपको ये दिखाई दे रहा है, देख लीजिए, है ना। यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये दिखाई दे रहा है कि मैंने ब्रश का यूज़ किया है। तो इस तरह से ये हो जाएगा। अब करना क्या है, जिस डॉक्यूमेंट को आपको वीडियो बनानी है उस डॉक्यूमेंट पर जाएंगे। जैसे मान लीजिए वो डॉक्यूमेंट मैं गैलरी में है और गैलरी से मैं एक डॉक्यूमेंट को ले लेता हूँ। मान लीजिए मैं किसी एक डॉक्यूमेंट को ले रहा हूँ, कोई सा भी हो सकता है। एक डॉक्यूमेंट मैंने ऐसे सेलेक्ट कर लिया, ये आपका एक डॉक्यूमेंट खुल जाता है, ठीक है। अब ये डॉक्यूमेंट खुल गया तो आपको एक काम और करना है। सबसे पहले ऊपर अपने पुल डाउन करना है और यहाँ पर ये जो आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है, देखिए यहाँ जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऊपर आपको स्क्रीन रोटेट का, इसको इनेबल कर देना है, ठीक है। स्क्रीन रोटेट इनेबल होनी चाहिए। अब इसको अपने फ़ोन को आप साइड में रोटेट कर दीजिएगा तो इस तरह से आपका ये डॉक्यूमेंट आ जाएगा। आप देख पा रहे होंगे ये मुड़ गया होगा, है ना। इस तरह की स्क्रीन आपके पास आ जाएगी। अब आपको करना क्या है, दोनों फिंगर का यूज़ करके इसको थोड़ा बड़ा कर लेना है, ठीक है। और ये आपका क्या हो जाएगा, फुल स्क्रीन पर आ जाएगा। दोनों फिंगर से आप इसको जूम कर देंगे, ठीक है। जूम करने से ये पूरी स्क्रीन पर आ जाएगा, आपका जो भी मैटर है वो क्लियर शो होने लगेगा, ठीक है। अब उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर जो राइट साइड में बटन है यहाँ पर, तो आप कैमरे का बटन आएगा बना हुआ, ठीक है। आपको मैं यहाँ पर नहीं दिखा शो कर, यहाँ पर आपको शो नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मैं ऑलरेडी रिकॉर्डिंग यहाँ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आपका जब इस बटन को दबाएंगे आप रेड वाले को, तो यहाँ पर एक आपका आएगा बटन किस चीज़ का, कैमरे का, तो उसको आप दबा देंगे तो इस तरह की विंडो आपकी चलने लगेगी और रिकॉर्डिंग होने लगेगी। तो अब आप क्या करेंगे, आप ब्रश का यूज़ करके यहाँ पर टिक लगा सकते हैं या कुछ लिख सकते हैं, इंपॉर्टेंट या जो भी कोई चीज़ आपको बतानी हो वहाँ लिख सकते हैं। उसके बाद आप फिंगर से आप इसको ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, है ना, स्क्रॉल कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट को, ठीक है। आप देख पा रहे हैं मैं ऊपर नीचे कर रहा हूँ, तो ये सब आपका क्या हो जाएगा, रिकॉर्ड हो जाएगा, ठीक है। और रिकॉर्ड कर, जब आपका रिकॉर्ड हो जाए, आपको जितना मैटर रिकॉर्ड करना था, उसके बाद फिर से उस बटन को दबाइएगा जो बीच में आ जाता है वहाँ पे, तो बीच में जो ये आपका ऑप्शन आ रहा है स्क्वायर वाला, तो इसको ओके कर देंगे तो ये आपकी रिकॉर्डिंग सेव हो जाएगी। और कहाँ आ जाएगी, आपकी जो स्टोरेज है, है ना, गैलरी है, जहाँ भी गैलरी में या स्टोरेज में आपका फोल्डर बन जाएगा ए जेड screen recorder का, तो ये वहाँ पर क्या हो जाएगा, सेव हो जाएगा। तो आप इस तरह करके एक दो तीन जितनी भी रिकॉर्डिंग्स हों उसको आप क्या कर लीजिएगा, रिकॉर्ड कर लीजिएगा, है ना। वो सब आपको क्या करना है, उसके बाद उसकी एडिटिंग होगी। तो यहाँ तक मैंने आपको बता दिया स्कैनिंग कैसे करेंगे। जो डॉक्यूमेंट आपने लिया था उसको यहीं से, जैसे मैंने आपको अभी बताया, आप उसको क्या करेंगे, ओपन कर लेंगे, इंपोर्ट कर लेंगे और यहाँ पर गैलरी से ओपन ओपन करने के बाद उसकी आप रिकॉर्डिंग कर लेंगे। और जिस तरह मैं बोल रहा हूँ उसी तरह आप रिकॉर्डिंग करेंगे। हाँ, एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा कि आप जब भी रिकॉर्डिंग करें तो ईयर लीड का ज़रूर यूज़ करें, ईयरफोन का यूज़ करें। ईयरफोन को अपने फ़ोन से कनेक्ट करके तब आप जो है रिकॉर्डिंग करें, जिससे आपकी आवाज़ क्लियर आ जाए और आउटसाइड नॉइज़ नॉइज़ जो होता है वो भी थोड़ा कम हो जाए, है ना। चलिए इसको मैं बैक कर रहा हूँ। बैक करने के बाद मैं आ जाता हूँ अब नेक्स्ट जो हमारा है ना। जो हमारी नेक्स्ट एप्लीकेशन है वो है वीडियो मेकर, ठीक है। चलिए वीडियो मेकर पे चलते हैं और यहाँ पर मैं इसको ओपन कर लेता हूँ वीडियो मेकर को। तो वीडियो मेकर जब आपका खुल जाएगा तो ये कुछ इस तरह से आपको दिखाएगा। तो यहाँ पर आपको पेड वर्जन से कुछ मतलब नहीं है, आपको कुछ नहीं करना है इसका, है ना। इसके बाद सीधा आपको कहाँ जाना है, इसको ऊपर आपको क्रॉस का निशान दिखाई दे रहा होगा, इसको क्रॉस कर देना है। और यहाँ पर आपका कुछ कुछ पहले से मैटर होगा तो वो दिखाई दे जाएगा। मैंने कुछ मैटर बना रखा था तो वो यहाँ पे शो हो रहा था। ये आपकी इस समय क्या आ जाएगी, ये आपका इंटरफेस आ जाएगा इस तरह का। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपका न्यू प्रोजेक्ट लिखा हुआ है, तो हमें न्यू प्रोजेक्ट करना है। तो यहाँ पर ओके करेंगे न्यू प्रोजेक्ट पर और यहाँ से देख लीजिए आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी, वीडियोस, फोटोज़ और ऑल, यहाँ पर सब वो खुल जाएगा जो जो आपका यहाँ पर मैटर आपकी गैलरी में होगा, जो आपने यहाँ पर बनाया होगा। तो यहाँ पर मैंने बहुत सारी वीडियोस बना रखी हैं, है ना, तो वो यहाँ पर शो हो रही हैं। तो आप यहाँ से चाहे सेलेक्ट कर सकती कर लीजिए। जैसे मान लीजिए हमें एक ये वीडियो सेलेक्ट करनी थी, यहाँ पर हमने सेलेक्ट कर लिया है, ये इंपोर्ट हो जाएगी, है ना। इसी तरह से अगर हम इसको बैक कर देते हैं, ठीक है, इसको हटाना है, दूसरी को लेनी है तो दूसरी कोई वीडियोज़ आप ले लीजिएगा, ठीक है। तो बहुत सारी वीडियोज़ यहाँ पर हमारे पास अवेलेबल होंगी, वो आप कर सकते हैं। इसके बाद ऊपर तीन डॉट दिखाई दे रहे हैं, इसको क्लिक करेंगे तो तीन डॉट पे आपकी यहाँ पर जो है गैलरी खुल जाएगी। यहाँ से आप अपनी वीडियो को क्या कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए हमको कोई वीडियो सेलेक्ट करनी थी तो हम क्या करेंगे, यहाँ से कोई भी एक वीडियो ऐसी लेंगे जो आ, हमें सेलेक्ट करनी है, जो हमें एडिट करनी है, ठीक है। तो हम मान लीजिए यहाँ से हमने एक वीडियो ली और इसको हमें एडिट करना था, तो यहाँ पर ये वीडियो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर ये इस तरह से आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये वीडियो आ चुकी है, क्लियर। तो यहाँ को आपको करना क्या है, यहाँ पर इस वीडियो को आप जो यहाँ पर पट्टी दिखाई दे रही है, है ना, इसको आप क्या करेंगे, टच कर देंगे और टच करने पर नीचे ट्रिम का ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो इसका एंड पार्ट आप क्या करेंगे, ट्रिम करना चाहेंगे तो आप इसको सबसे पहले एंड में चले जाइएगा, है ना, ट्रिम ट्रिम पे क्लिक कीजिएगा। ट्रिम पे क्लिक करने के बाद आपका इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा, है ना। ये ट्रिम पे क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन खुल जाएगा और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं लास्ट में और शुरू में इस तरह से हम जितनी मर्जी उतनी इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं, कट कर सकते हैं, ठीक है। बीच में से भी कुछ पार्ट ले सकते हैं, इस तरह करके कुछ पार्ट स्प्लिट भी कर सकते हैं, कट भी कर सकते हैं। नीचे आपके पास दो ऑप्शन आ रहे हैं, देखो कट करना चाहिए तो कट कर सकते हैं, स्प्लिट करना चाहते हैं स्प्लिट कर सकते हैं, ट्रिम करना चाहें ट्रिम कर सकते हैं। तो यहाँ पर सभी ऑप्शन अवेलेबल हैं, तो आप इसको अपनी मर्जी के अनुसार देख लीजिएगा आपको कौन सा पार्ट इसमें रखना है, कौन सा कट करना है, आगे का पीछे का, कौन सा इसमें वीडियो का पार्ट आपको हटाना है, कौन सा ऐड करना है। तो ऐड करने के लिए भी मैं बता देता हूँ आपको। जैसे मान लीजिए एक ये वीडियो आपके पास पहले से थी, है ना, इसमें आपको दूसरी वीडियो ऐड करनी है तो यहाँ पे प्लस का ऑप्शन दे रखा है और यहाँ पर आप कोई सी भी एक वीडियो ले लीजिएगा। जैसे मान लीजिए मेरी आज की ही वीडियो है तो मैंने इसको यहाँ पर इंपोर्ट कर लिया, इसको ओके कर दिया, ठीक है। तो ये दोनों वीडियो, उसके बाद जो रेड वाला हमारा तीर का निशान है इस पर ओके कर देंगे तो ये दोनों वीडियो एक साथ आ जाएंगी, ठीक है। जब ये दोनों वीडियो एक साथ आ जाती हैं, ऊपर आपके पास एक यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर एक ऊपर की साइड में है ना अपलोड का ऑप्शन है, तो इस पर जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्लिक करने पर यहाँ पे आपसे रेजोल्यूशन के अकॉर्डिंग पूछेगा कि आपको सेव कैसे करनी है। तो लो, मीडियम, हाई, और आपके पास यहाँ पर रिकमेंडेड जो पॉइंट्स हैं three twenty, four eighty, six six forty, seven twenty, यहाँ पर रेजोल्यूशन आपको बताया गया है इस तरह से। आप उसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे सेव कर देंगे तो वो आपकी वीडियो कहाँ जाके सेव हो जाएगी, आपका जो यहाँ पर वीडियो गुरु नाम का एक क्या बन जाएगा, वीडियो गुरु नाम का आपका एक फोल्डर बन जाएगा आपकी स्टोरेज में, वहाँ पर ये सेव हो जाएगा, ठीक है। तो इतना काम आपको कर लेना है। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन उसमें अंदर होंगे, जब आप उसको एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो फ्रेंड्स आपको वो समझ में आ जाएंगे, वो सब क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं और मैंने आपको लगभग लगभग सभी कुछ बता दिया है फ्रेंड्स। जितनी भी मैंने एप्लीकेशन तीनों बताई सबके ऑप्शन बता दिए हैं। वीडियो एडिटर मैंने आपको बता दिया, ए जेड screen recorder आपको बता दिया है ना, और document scanner आपको बता दिया है। तो तीनों एप्लीकेशन मैंने आपको बता दिया है, है ना। तो आप इनको टू थ्री फोर टाइम्स यूज़ करके देखिएगा। पहले आप छोटी-छोटी वीडियोस बनाकर उसको उस पर वर्क कीजिएगा, उस पर प्रोसेस कीजिएगा। जब आपको दो तीन बार करने के बाद सारे ऑप्शन समझ में आ जाएं तब उस पर आप वर्क कीजिएगा बड़ी वीडियो बनाने का, ठीक है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमें ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो मैं समझता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और आप सब कुछ समझ गए होंगे। यदि कोई प्रॉब्लम फिर भी रहती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमें आप बता दीजिएगा, ठीक है। तो मित्रों आज मैंने आपको कंप्लीट वीडियो बनाना सिखा दिया है, उम्मीद है आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। यदि आपकी कोई प्रॉब्लम हो तो हमें, मैं दोबारा बता रहा हूँ आपको, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख देना, हम आपकी समस्या का समाधान ज़रूर करेंगे। तो मित्रों चलते चलते निवेदन करूँगा कि परीक्षा की सभी परीक्षाओं की तैयारी के लिए और नई तकनीकी बारीकियों की सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। हमारे चैनल पर आपको निःशुल्क पाठ्य सामग्री भी प्राप्त होती है। वीडियो को लाइक शेयर करें ताकि अन्य लोग भी इसका लाभ ले सकें। तो चलता हूं और मिलता हूं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।